Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Forward Studies. My name is shanuahalawat और आज हम आपके सामने फिर से हाजिर इसमें की है हमारा और हिंदी के लिए पार्ट वन को डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें कि हम PREVIOUS YEAR QUESTION PAPERS करते हैं जो भी रिसेंटली हमारे एग्जाम्स हुए हैं उन सभी के, DSSSB हो, DOE हो या KVS हो या NVS हो, उन सभी के क्वेश्चन पेपर्स को हम डिस्कस करने की कोशिश कर रहे हैं, सो दैट जो आने वाले एग्जाम्स हैं उनमें हमें एक क्वेश्चन के पैटर्न्स का आइडिया हो जाएगा। ठीक है, तो आज जो पेपर है वो हम कर रहे हैं PGT फिजिक्स का, जो कि 2021 का पेपर है, मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर है। ठीक है, तो आज हम इसके ट्वेंटी क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। और जैसा कि आप सभी को पता है कि इसमें हम DSSSB और KVS को फोकस करके चल रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उन्हीं के एग्जाम्स हमारे सबसे ज़्यादा करीब हैं और उन्हीं को ध्यान में रखकर हम ये क्वेश्चन वाली जो सीरीज़ है, हमने PYQ की सीरीज़ स्टार्ट की है, जिसमें कि अभी तक हम बारह सेट कर चुके हैं इसके, यानी कि हम बारह वीडियोज़ को अपलोड कर चुके हैं अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो अगर आपने अभी तक उन वीडियोज़ को नहीं देखा है और आपको भी PREVIOUS YEAR QUESTION PAPERS की जो इंपॉर्टेंस है वो पता है, तो आप जाके उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। उनका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके साथ साथ जो इंग्लिश की सीरीज़ है KVS और DSSSB के लिए, वो भी हमने शुरू की है, उसकी भी हम दो वीडियोस को अपलोड कर चुके हैं। और उसमें हमने रिसेंटली जो LIBRARIAN के कॉमन पार्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस आए थे, रिसेंट अभी जो एग्ज़ाम हुए थे DSSSB और KVS का, उसको डिस्कस किया है। तो आप जाके वो वीडियोस भी देख सकते हैं। आई होप कि वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। और अभी तक आप अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप चैनल को शेयर कर सकते हैं, लाइक करिए वीडियो अगर आपको पसंद आती है। तो चलिए फटाफट से शुरू कर लेते हैं आज के हमारे बीस क्वेश्चंस को। तो पहला जो इसमें क्वेश्चन है वो हमसे पूछा गया है, क्या कह रहे हैं कि दिए गए वाक्य में किस काल का उदाहरण है उसे ज्ञात करना है। तो वाक्य क्या दिया गया है, हमें दिया है श्रेया स्कूल जा रही थी। इसके लिए हमें जो विकल्प दिए गए हैं वो हैं आपका आसन्न भूतकाल, पूर्ण वर्तमान काल, संभाव्य भविष्य काल और अपूर्ण भूतकाल। सबसे पहले हमें क्या करना है, वाक्य को ना बहुत ही ध्यानपूर्वक पढ़ लेना है एक बार। श्रेया स्कूल जा रही थी, यहाँ से हमें एक बात की आ, बिल्कुल श्योरिटी है कि ये जो आपका वाक्य है ये है आपका भूतकाल का वाक्य है। ठीक है, भूतकाल का वाक्य है। तो यहाँ से आपके ऑप्शन कौन से कैंसिल हो जा रहे हैं ये जान लेने से कि ये भूतकाल का वाक्य है, तो आपका जो भविष्य काल है वो बिल्कुल कैंसिल हो गया और वर्तमान काल है वो भी बिल्कुल कैंसिल हो गया। बचे हमारे पास दो ऑप्शन, जिसमें कि एक है आसन्न काल और एक है भूतकाल। अब अगर आपको ये पता है कि आसन्न काल क्या होता है, आसन्न भूतकाल में क्या होता है कि जो हमारे कोई भी कार्य हो रहा होता है वो अभी समाप्त होने का पता लगता है उसमें, यानी कि जो निकट समाप्ति का उसमें आभास होता है हमें, कोई भी कार्य के निकट भूत में कंप्लीट होने की हमें संभावना दिखाई देती है उस वाक्य के अंदर। ठीक है, जैसे कि आ, उसने दूध पी लिया है कि अभी ये जो काम है हमारा समाप्त हुआ है आसन्न भूतकाल में। और अपूर्ण भूतकाल क्या होता है, इसमें आपको क्या लगेगा कि जो अभी बीता समय है उसमें कार्य के चल रहे होने का पता चलता है, ना कि समाप्ति का, ठीक है। इसमें हमें समाप्ति का पता नहीं चलता है, इसीलिए इसको अपूर्ण भूतकाल में हम रखते हैं। जैसे यहाँ से जो आपने देखा कि श्रेया स्कूल जा रही थी, लेकिन अभी ये नहीं पता है कि वो जा चुकी है या नहीं जा चुकी, ठीक है। तो यहाँ क्या है, निश्चित नहीं है कि वो स्कूल जा चुकी है। हाँ, वो जा रही थी, यानी कि कार्य जो है उसके होने का पता चल रहा है, लेकिन समाप्ति का उसका जो समाप्त होने का बोध है वो हमें यहाँ पे ज्ञात नहीं होता। इसी को हम क्या कहते हैं, अपूर्ण भूतकाल कहते हैं। और यहीं से जो आपका आंसर है वो निकल के आ गया है फोर्थ वाला, ठीक है। तो फोर्थ जो है आपका एकदम सही उत्तर है प्रश्न नंबर एक के लिए। प्रश्न नंबर दो में क्या पूछा गया है कि यहाँ पे कौन सा जो वाक्य है वो मिश्र वाक्य नहीं है। जब भी हम प्रश्न को पढ़ें तो हमें ध्यान रखना है कि उसके हमें बहुत ही केयरफुली रीड करना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब हम क्वेश्चन को अच्छे से रीड करेंगे तभी हम क्वेश्चन के आंसर तक पहुंच सकते हैं, ठीक है। तो मिश्र मिश्रित वाक्य यानी कि मिश्र वाक्य कौन सा नहीं है वो हमें यहाँ पे बताना है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, कार्य समाप्त हो जाए तो आप जा सकते हो, तो आप जा सकते हो, यदि पानी न बरसा तो सूखा पड़ जाएगा, आश्चर्य है कि वह हार गया, करण और अर्जुन साथ ही रहते हैं। अब देखो यहाँ से जो क्या हो रहा है, ये तीनों जो हमारे वाक्य हैं, पहला, दूसरा और तीसरा, इसमें हमें जुड़ाव जो है तो तो या की, ठीक है, इनसे क्या किया गया है, इनको जोड़ा गया है एक तरह से। और यहाँ पे जो आपका फोर्थ जो ऑप्शन है वो एकदम सही है, ये आपका मिश्रित वाक्य नहीं है, ठीक है। करण और अर्जुन साथ ही रहते हैं, यानी कि ये जो आपका वाक्य है ये एकदम मिश्र वाक्य में इसको इंक्लूड नहीं किया जाएगा, तो ये आपका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि क्वेश्चन नंबर सेकंड के लिए ऑप्शन नंबर फोर जो है एकदम करेक्ट है। चलिए प्रश्न नंबर तीन में क्या पूछा है देख लेते हैं। निम्नलिखित में से एक वचन शब्द का चयन करना है, ठीक है। क्या करना है, एक वचन शब्द का चयन करना है। और यहाँ पे आपसे चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको, शासक वर्ग, दिशा, पाठक वृंद और नेतागण। देखो नेतागण, इसमें भी आपको क्या होगा, बहुवचन का अभाव आएगा, ठीक है। शासक वर्ग में भी क्या हो रहा है, बहुवचन का भाव आ रहा है, और पाठक वृंद में भी। तो इसका जो दिशा का जो बहुवचन होता है वो होता है दिशाएं, दिशाएं, ठीक है। यानी कि हमारा जो ऑप्शन है सेकंड, ये हमारा सही उत्तर होगा। एक वचन शब्द के लिए हमें चयन करना था, इन सब में से एक शब्द को चुनना था जो कि है सेकंड दिशा, वो है हमारा एक वचन। चलिए तो प्रश्न नंबर चार में पूछा गया है क्या कि मूषक जो है वो किसका पर्यायवाची है इनमें से, ठीक है। इंदुर है, विदु है, रद्र है या फिर है, है चार ऑप्शन दिए हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि इसके जो पर्यायवाची शब्द हैं वो कौन से हैं। तो सबसे पहला जो शब्द लिखेंगे हम वो है हमारा गणेश वाहन। क्या है, गणेश वाहन। अब देखो आप सबको पता है कि गणेश जी जो हैं मूषक यानी कि चूहे की सवारी वो करते हैं। तो कह सकते हैं कि जो गणेश जी का स्कूटर, कार या फिर साइकिल, स्कूटी जो भी है वो क्या है, मूषक राज ही हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमने ये पता करा कि जो गणेश वाहन है वो भी क्या है, मूषक को ही कहा जाता है। इसके साथ साथ मूषिक, मूषिक है ना, यहीं से आप लिख सकते हैं मूशिका, मूषिका, इसी के साथ साथ इंदुर भी लिख सकते हैं आप यहाँ से, इंदुर, ठीक है, मूस, साथ साथ मूसा, मूसा, और एक और लिख लीजिए आखू, ठीक है, आखू भी किसके लिए प्रयोग किया जाता है? मूषक के लिए ही प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ से हमने मूषक के पर्यायवाची शब्द देख लिए, गणेश वाहन, मूषिक, मूषिका, इंदुर, मूस, मूसा, आखू, और भी हैं जिनको हम देख सकते हैं, लेकिन जो मेन है, जो मेन है मतलब आपको पता होने चाहिए, वो मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। चलिए, तो यहाँ से हमें हमारा उत्तर मिल गया है कि जो मूषक का पर्यायवाची शब्द है वो क्या है? इंदुर। अब देखिए एक बार बाकी सबको भी देख लेते हैं। इसमें जो विधु है इसके क्या पर्यायवाची हैं? विधु के लिए आप लिख सकते हैं चांद, ठीक है, चांद, चंद्रमा, चंद्रमा के बाद आप ये भी लिख सकते हैं आपका शशि, यानी कि आप चंद्रमा के पर्यायवाची यहाँ लिख सकते हैं। राकेश, राकेश के बाद लिख सकते हैं हिमांशु, हिमांशु, सुधांशु, सुधांशु, साथ के साथ सुधाकर, सुधाकर, और यहीं से इसी से मिलता जुलता एक और लिख लेते हैं सुधाधर, ठीक है, सुधाकर और सुधाधर। यहाँ से सारंग, ठीक है, सारंग यहाँ आएगा ये, इसके साथ साथ निशाकर, निशाकर, इसके लिए बहुत सारे पर्यायवाची हैं, ठीक है, निशाकर, निशापति, यहीं से निशापति लिख ले हैं एक, निशापति। आप इन सबको अपने रजिस्टर में नोट डाउन कर सकते हैं, I am sure ये आपके लिए हेल्पफुल ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि क्या है, शब्द भंडार में जितनी वृद्धि हो सके उतना कम रहता है हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, ठीक है। मृगांक, इसी के साथ साथ आप यहाँ लिख सकते हैं एक कलानिधि और ऐड कर लीजिए, ठीक है, कला निधि। तो ये हमने देखे विधि के पर्यायवाची, ठीक है। इसके साथ साथ रद्र और है के भी हम देख लेते हैं। तो चलिए रद्र, रद्र के लिए क्या होगा, रद्र के लिए क्या होगा, रद्र में आप लिख सकते हैं, ये होता है आपका जैसे छेद, ठीक है, या फिर बिल, बिल, इसी के साथ साथ गड्ढा भी कह सकते हैं, ठीक है, गड्ढा या फिर सुराख, ठीक है, सुराख, और एक और इसी को कहते हैं कोटर। ये आपको शायद ना पता हो तो आप इसको ध्यान में रख सकते हैं। इसी जैसे बिल और छिद्र, छेद, सुराख, ये तो आपके क्या है कि आपको पता है, आपकी नॉलेज में है, लेकिन क्या नहीं होगा नॉलेज में, कोटर, तो आप इस पे ध्यान दे सकते हैं। हे के लिए कौन-कौन से शब्दों को सम्मिलित किया है? हे का अर्थ होता है ग्रहण करने योग्य न होना। हे का अर्थ क्या होता है? ग्रहण करने योग्य न होना। और इसके लिए अगर पर्यायवाची शब्दों की बात करें तो ये हो जाएगा आपका जैसे बेकार, ठीक है, बेकार, खराब, खराब, इसी के साथ साथ आप लिख सकते हैं बुरा, बुरा या फिर तुच्छ भी लिख सकते हैं और एक और शब्द लिख सकते हैं त्याज्य, ठीक है, त्याज्य। ये हमने इन सभी के पर्यायवाचियों को डिस्कस कर लिया है कि इंदुर, विधु, रद्र या फिर है के कितने पर्यायवाची हैं या कौन-कौन से पर्यायवाची हैं जो हमारी नॉलेज में होने ही चाहिए एग्जाम को क्रैक करने के लिए, या फिर ऐसे क्वेश्चंस अगर और आ जाते हैं या इसी से रिलेटेड कोई और शब्द आ जाता है तो वो हमारी नॉलेज में रहे। प्रश्न नंबर पाँच में पूछा है कि मौन का जो क्या है विलोम शब्द ज्ञात करिए, कौन सा है, मुखर, खामोश, शांत या मितभाषी। तो मुखर क्या होता है, मुखर होता है बातूनी, बातूनी, मुखर का अर्थ होता है बातूनी। और यहीं से अगर मैं खामोश, तो आपको पता ही है शांत रहना ही रहेगा इसका भी, खामोश और शांत, ठीक है। मितभाषी, मितभाषी का अर्थ होता है कम बोलने वाला, ठीक है, कम बोलने वाला, बोलने वाला। तो हमसे पूछा है मौन का पर्यायवाची क्या है, ठीक है, तो मौन का पर्यायवाची क्या होगा, मुखर, यानी कि बातूनी, बहुत ज्यादा बातें करने वाला, क्योंकि खामोश, शांत और मितभाषी तो क्या हो गए, इसी के लिए हम लेके चल सकते हैं, लेकिन मुखर जो है वो बातूनी, यहाँ से क्या हो जाएगा, मौन का विलोम शब्द हो जाएगा, ठीक है। प्रश्न नंबर छः में पूछा गया है कि मुहावरा है ये अंधे के आगे रोना, और इसके अर्थ क्या होगा, यहाँ जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से, यानी कि हाथ की सफाई दिखाना, अंधे के आगे रोना, क्या आपको लगता है कि हाथ की सफाई दिखाना होगा? नहीं, बिल्कुल नहीं। अंधे के आगे रोना यानी कि ऐसे व्यक्ति के सामने आप रो रहे हैं जो आपके आंसुओं को देख भी नहीं सकता है, और यदि देख भी लिया है तो वो आपके लिए कुछ कर नहीं सकता है, ठीक है, यानी कि निर्दयी से दया की याचना करना, बिल्कुल जो खुद निर्दयी है उससे आप दया की याचना क्या कर रहे हैं, उसे तो आपको दया दिखाने की ज़रूरत है, ठीक है। तो यहाँ से जो आपका सेकंड ऑप्शन है वो एकदम सही हो जाएगा। साहसपूर्वक सामना करना, आदर सत्कार की भावना खत्म करना, यहाँ से ये तीनों ऑप्शन जो हैं, पहला, तीसरा और जो चौथा ऑप्शन है ये बिल्कुल गलत हो जाते हैं, क्योंकि अंधे के आगे रोने का सही जो यहाँ से हमें अर्थ निकल के आ रहा है निर्दय से दया की याचना करना, बिल्कुल सही उत्तर होगा इसके लिए। चलिए प्रश्न नंबर सात देखते हैं क्या पूछा गया है। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द का चयन करिए, ठीक है, यानी कि वाक्यांश के लिए एक शब्द का चयन करना है। इसमें दो दिशाओं के बीच की दिशा क्या होगी, उभाना, उच्छिन्न, उपही या उपदिशा। देखो यहाँ से क्या होगा, ये जो तीनों ऑप्शन है ये आपके गलत हैं। दो दिशाओं के बीच की दिशा को बोलते हैं उपदिशा, समझ में आ रहा है, उपदिशा बोलते हैं। ये आपके वाक्यांश के लिए एक शब्दों के लिए सही साबित होता है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर आठ में क्या पूछा गया है कि दिए गए वाक्य में निम्न में से किस चिन्ह का प्रयोग किया गया है। आस्तिक का विलोम शब्द नास्तिक है, तो यहाँ पे जो चिन्ह प्रयोग में लाए गए हैं वो आपको साफ-साफ दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ से आपको पूछा है आस्तिक का विलोम जो शब्द होता है वो होता है नास्तिक, यानी कि ये जो चिन्ह युग प्रयोग में लाए गए हैं इनका बताना है। विवरण चिन्ह है, योजक है, उद्धरण है या फिर अर्धविराम है, ठीक है। तो आपको पता है कि ये जो चिन्ह है ये क्या है, उदाहरण चिन्ह है। विवरण चिन्ह आपका होता है ये, योजक होता है ये, और अर्ध जो विराम होता है वो होता है आपका ये, ठीक है। उदाहरण चिन्ह यानी कि जो, माफ कीजिए, सेकंड और थर्ड, यानी कि थर्ड जो आपका ऑप्शन है वो एकदम सही होता है। चलिए प्रश्न नंबर नौ में पूछा है शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए, ठीक है। तो यहाँ से जो शुद्ध वर्तनी होगा वो होगा आपका श्रेष्ठत्व, रक्त, रक्तलोचन नहीं होता है, रक्तलोचन होता है, ठीक है, रक्तलोचन होता है। और अभिलाषा नहीं होता, अभिलाषा होता है, ठीक है, समझे, अभिलाषा होता है। और चिकित्सा गृह, गृह जो है ये सही है, यहाँ से ये भी गलत हो जाता है, तो ऑप्शन नंबर फोर है वो एकदम सही हो जाता है। यहाँ बात रही इसकी श्रेष्ठत्व की, तो जहाँ तक मेरी नॉलेज है इसको आप इस तरह से लिख सकते हैं, श्रेष्ठव, ठीक है। अगर आपको इसका कोई और बेहतर पता है इसको किस तरह से लिखा जाता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। प्रश्न नंबर दस में क्या पूछा है कि तत्सम शब्द का चयन करो। अब यहाँ विकल्प क्या है, सपना, सनीचर, श्वसुर और समझ। तो देखो यहाँ सपना जो है ये है आपका तद्भव शब्द, ठीक है, ये तद्भव है। सनीचर, सनीचर क्या है आपका, ये भी क्या है, तद्भव शब्द है। श्वसुर, श्वसुर आपके लिए सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये क्या है आपका तत्सम शब्द है, तत्सम शब्द है ये आपका। यहाँ से इसकी नंबरिंग को आप ठीक कर सकते हैं। और चार है समझ, यानी कि समबुद्धि, समबुद्धि इसका क्या हो जाएगा, तत्सम शब्द हो जाएगा। और ये क्या है, तद्भव रूप है इसका, ठीक है, समबुद्धि का क्या है ये, तद्भव रूप समझ होता है। तो यहाँ से जो आपका उत्तर होगा वो होगा आपका श्वसुर, यानी कि तत्सम है ये शब्द, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह पर, जिसमें क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से बहिर्मुखी शब्द का कौन सा उपसर्ग है, मुखी, वहीर, बहिर या बहम, ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा, ये होगा आपका बहिर, क्या होगा, बहिर जमा मुखी, ठीक है, बहिर जमा मुखी, ये आपके लिए क्या हो जाता है, थर्ड जो ऑप्शन है आपका सही हो जाता है, बहिर्मुखी सही उत्तर है। चलिए प्रश्न नंबर बारह पे चलते हैं, क्या पूछा है इसमें, इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से लोकोक्ति यानी कि नौ की लकड़ी और नब्बे खर्चा, क्या है, नौ की लकड़ी और नब्बे खर्चा, इसका क्या अर्थ होगा, अपनी कुशलता का दोष दूसरों पर डालना, किसी बात के कारण बीज को ही जड़ से मिटा देना, मूल्य से अधिक वस्तु की देखरेख में वह, या निर्धन कुछ नहीं कर सकता। अब देखो नौ की लकड़ी और नब्बे खर्चा, ठीक है, यहाँ से आपको क्या समझ में आता है कि चीज उतने की है नहीं जितना कि उस पर हमने खर्चा कर दिया है। तो इससे जो सही उत्तर हमारा निकल के आता है वो है ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि मूल्य से अधिक वस्तु की देखरेख में हमने खर्चा कर दिया है, उस पर व्यय कर दिया है, ठीक है। तो जो ऑप्शन नंबर थर्ड है, मूल्य से अधिक वस्तु की देखरेख में व्यय, ये इसका बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए प्रश्न नंबर तेरह देखते हैं क्या पूछा है इसमें। निम्नलिखित वाच्य के प्रकार का चयन कीजिए। वाच्य के प्रकार का चयन करना है और वाक्य क्या है आपका पहले ये देख लेते हैं।
लड़कियां विद्यालय जा रही हैं, तो ये आपका क्या हो रहा है, यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, विद्यालय जा रही हैं, तो ये क्या होगा, कर्तृवाच्य, कर्तृवाच्य आपका ये है, यानी कि सेकंड जो ऑप्शन है वो एकदम सही उत्तर है इसका। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर चौदह पर चलते हैं। क्या पूछा है इसमें, पूछा है कि धनुष टंकार कौन सी संधि है। तो इसको देख लीजिए, धनु, धनु जमा टंकार, ठीक है, ये क्या हो गया है इसका, हमने संधि विच्छेद कर दिया है। और इसमें संधि कौन सी आ गई है, विसर्ग संधि। कौन सी आ गई है, विसर्ग संधि। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था ये हमारा। चलिए प्रश्न नंबर पंद्रह पे चलते हैं। इसमें क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है भाववाचक संज्ञा का उदाहरण नहीं है। ये तो बहुत आसान है, खामोश, ईमानदारी, बाजार, गहनता। देखो खामोश, ईमानदारी और गहनता तीनों में ही क्या है, आप एक भाव को देख रहे हैं, ठीक है, यानी कि आप इनको देख थोड़ी सकते हैं, ठीक है। ईमानदारी हो गया, गहनता हो गया, खामोश हो गया, ये क्या है, भाव है। लेकिन बाजार जब हम बोलेंगे तो आपके क्या है, मन में एक इमेज आ जाएगी, ठीक है, इमेज आ जाएगी। तो ये क्या है, हमारा सही उत्तर है, यानी कि बाजार क्या है, हमारी भाववाचक संज्ञा नहीं है। खामोश, ईमानदार और गहनता हमारे क्या है, भाववाचक संज्ञा में आ जाते हैं। चलिए प्रश्न नंबर सोलह देख लेते हैं एक बार। सोलह में क्या पूछा गया है कि निम्न विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो कि दिए गए संधि विच्छेद शब्द के सही संधि का विकल्प है। यानी कि रजनी जमा ईश को हम क्या लिखते हैं, इसको लिखते हैं रजनीश। क्या लिखते हैं, रजनीश। तो यहाँ से हमारा जो उत्तर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, उत्तर है पहला ही हमारा, ठीक है। और इसमें संधि कौन सी है, संधि कौन सी है इसमें, इसमें है आपकी दीर्घ संधि, ठीक है, दीर्घ संधि आ रही है इसमें जो आपको देखने को मिल रही है रजनीश में। ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही उत्तर है। चलिए भाई हम देख लेते हैं अगला प्रश्न, उसमें क्या पूछा गया है, निम्नलिखित विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो वाक्य का शुद्ध रूप है। यानी कि शुद्ध वाक्य की हमें यहाँ पे क्या करनी है, चर्चा करनी है। मैंने बालक को समझाया बुझाया, ठीक है, भाग्यहीन मनुष्य को सब सताता है, यह छात्र बेलायक है। क्या है, बेलायक है, ये सुनने में अटपटा लग रहा है। प्रतिदिनों अपना काम को करो, तो ये भी गलत है। भाग्यहीन मनुष्य को सब सताता है, ये भी गलत है। भाग्यहीन मनुष्य को सब सताते हैं होता तो यदि फिर भी ये सही हो जाता, ठीक है। मैंने बालक को समझाया बुझाया, तो सही उत्तर आ गया है हमारे लिए प्रश्न नंबर सत्रह के लिए ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल सही उत्तर है। प्रश्न नंबर उन्नीस में क्या पूछा है, विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो उपसर्ग का सही विकल्प है। यानी कि जो उपसर्ग लगाने के बाद हमें यहाँ पे एक शब्द मिला है उसको देखना है, वो हो जाता है हमारा निश्चित, क्योंकि भूखा, कतरनी और तैराक इन तीनों में ही क्या है, एक उपसर्ग हमें देखने को नहीं मिल रहा है। जो प्रश्न नंबर 19 के लिए सही उत्तर होता है वो क्या है, निश्चित। और इसमें हमारा कौन सा उपसर्ग लगा है, निस, ठीक है, निस उपसर्ग लगा है इसमें। चलिए प्रश्न नंबर 20 देख लेते हैं एक बार, आखिरी प्रश्न है आज का। क्या दिखा गया इसमें? इसमें पूछा है कि विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करना है जो दी गई लोकोक्ति का सही अर्थ वाला विकल्प है, यानी कि सो सयाने एको मत मूरख आयो आपनी, सो सयाने एको मत मूरख आयो आपनी, यानी कि सौ सयानों का एक मत हो सकता है, या फिर कहते हैं कि सौ सयानों का एक मत होता है और मूर्ख क्या करता है, अपनी ही धुन में रहता है। इसके लिए आप अगर देखें तो बोल सकते हैं कि जो बुद्धिमानी होते हैं, यानी कि बुद्धिमानों बुद्धिमानों के विचार जो हैं एक ही होते हैं। चलिए ऑप्शन देखते हैं। जबरदस्ती किसी के गले पड़ना, अनेक बुद्धिमानों में भी एकता होती है पर मूर्खों में नहीं होती, जिसका कोई निश्चित मत नहीं है, अपना अपना भाग्य। तो यहाँ से जो उत्तर निकल के आ रहा है वो आपका प्रश्न नंबर 20 के लिए ऑप्शन नंबर दो। अनेक बुद्धिमानों में भी क्या होती है, एकता होती है पर मूर्खों में नहीं होती। वो क्या होते हैं, अपनी धुन में सवार रहते हैं। तो इसीलिए बोला है इसका जो अर्थ क्या होगा, सेकंड वाला, सो सयाने एको मत मूर्ख आयो आपनी। तो आज हमने यहाँ पे 20 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। आप हमें अपने स्कोर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके साथ साथ वीडियो आपको कैसी लगी आप ये भी हमें कमेंट करके बताया करिए, सो दैट क्या होता है आपके एक लाइक या एक कमेंट से भी हमें मोटिवेशन मिलता रहता है, तो हमें आगे वीडियोस बनाने के लिए एक अप्रिसिएशन मिलता है, ठीक है। तो आप लाइक करिएगा वीडियो को और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। इसके साथ साथ जो अभी तक हम वीडियोस को अपलोड कर चुके हैं PREVIOUS YEAR QUESTION PAPER की, आप उनको देख सकते हैं। So stay tune for more videos and this is for today. Thank you.